Hello guys, welcome to the session. Guys आज के सेशन में हम लोग हमारा Accounting Principle 8 जो था वहां से कंटिन्यू करेंगे। 7 तक हमने हमारे दिमाग में सेट कर लिया था। गाइज हमने कैश बेसिस अक्रूअल बेसिस दिमाग में सेट कर लिया था। अब हम आगे पढ़ेंगे, बट याद रखना पुराना अगर रिवाइज नहीं कर रहे हो, पुराना अगर याद नहीं है तो मेरी सारी की सारी मेहनत क्या होगी बच्चों, वेस्ट हो जाएगी। तुम्हारा खुद का जो इतना टाइम वेस्ट हुआ है लेक्चर्स में, वो इन्वेस्टमेंट की जगह एक कंप्लीटली आपके ऊपर लाइबिलिटी बन जाएगी। यार Accounts के लोग हैं, टेक्निकल में बात करेंगे करेंगे तो एसेट बनाओ उसको रादर देन लाइबिलिटी। स्टार्ट करें तो बेटा अब स्टार्ट कर रहे हैं अपन Accounting Principle 8। मैं लिख रहा हूं यहां पे 8। Accounting Principle 8 जो है वो है बेटा रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन पे। किस पे है मेरे प्यारे बच्चों? रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन। क्या कहता है revenue recognition principle, ये अभी बताते हैं आपको 2 सेकंड में। यहां पे क्वेश्चन क्या है, when revenue has to be recognised. याद करो एग्जाम्पल, एग्जाम्पल आपने याद होगा एक पिज्जा सेंटर खोला था शुरुआती लेक्चर्स में, याद आ रहा है? तो मैंने कहा लेट से उसी पिज्जा सेंटर का एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, उसी पिज्जा सेंटर का एक एग्जाम्पल ले लेते हैं और आप मुझे हेल्प करना पूरा का पूरा समझाने में। देखना, मैंने कहा मैं यहाँ पे सिनेरियो दे देता हूं। मैंने कहा पहले सिनेरियो ये तुम्हारा पिज्जा सेंटर है, ठीक है, ये पिज्जा सेंटर ऊपर लिख ही दिया। अपन कहते हैं ये देखो यहाँ पे सिनेरियो नंबर 1। मैंने कहा एक कोई पर्टिकुलर बंदा आया और वो बंदे ने आके क्या किया, तुम्हारे यहाँ काउंटर पे ऑर्डर दिया। काउंटर पे उसने ऑर्डर क्या दिया, बोले कि यार काउंटर पे बोला, बोले कि बताओ आपके यहाँ, मतलब पूछा तुमसे, which type of pizza you sell, which type of pizza you sell, इतना पूछा उसने और इतना पूछ के वो चला गया। तुमने कहा we sell pepe paneer, we sell cheese burst, we sell farm house, country special, tandoori paneer. अरे सुन बेटा, don't be lost in the food, okay, come back to the subject. तो हमने मतलब काउंटर पे आया और सिर्फ ये पूछा कि आप कौन से तरीके का पिज्जा यहाँ बेचते हो, चला गया। दूसरा सिनेरियो, मैंने कहा एक आदमी आया, वो सेम वैसा का वैसा ही काउंटर पे आया और बोलता है कि पेपे पनीर पिज्जा जो आप बेचते हो, आ रहा सुनने, कॉस्ट ऑफ पेपे पनीर। उसने बस ये पूछा कि आप ये बताओ what is the cost of pepe paneer, ये जो पेपे पनीर आप पिज्जा बेच रहे हो उसकी कॉस्ट क्या है। हमने कहा 800 रुपीज सर, और जैसे 800 बोला वो तो घूम के चला गया, ना हाँ का ना ना का। आ रहा सुनने। मैंने कहा ये दूसरा सिनेरियो। अब मैंने कहा एंड में तीसरा सिनेरियो आएगा, ठीक है।
एक बंदा आया, उसने कहा, ठीक है, उसने क्या कहा, उसने कहा, बोले कि यार मुझे एक पेपे पनीर पिज्जा दे दो। पैने पनीर लिख दिया अपन ने पेपे की जगह, तो पैने पनीर बोल देते हैं यार, अपन अपना पिज्जा नया बनाते हैं, पैने पनीर पिज्जा। तो पैने पनीर पिज्जा ऑर्डर दिया, उसने कहा एक पैने पनीर पिज्जा, हमने कहा भैया आठ सौ होंगे, उसने कहा ठीक है ले आओ। अब ये आराम से पिज्जा खा रहा है, अब ये आराम से क्या कर रहा है मेरे प्यारे बच्चों, ये आराम से पिज्जा खा रहा है यहाँ पे। अब story, moral of the story ये है कि ये आदमी यहाँ पे आराम से बैठ के पिज्जा खा रहा है। अब आप मुझे बताओ, क्या बोला मैंने, अब आप मुझे बताओ इन तीनों सिनेरियो में से हम कब किसी चीज को अपना रेवेन्यू मानेंगे। अब let's say, अब एक और चीज ध्यान रखना, मैं इस थर्ड वाले में ऐड कर देता हूं। मैंने कहा खाने के बाद he said I forgot to bring my wallet, I forgot to bring my wallet या my money. बोला यार मैं तो अपना पैसा लाना भूल ही गया। हमने कहा तू फोन पे कर दे, हमने उसको कहा पेटीएम कर दे, उसने कहा सब भूल गया, सब वहीं रह गए, फोन भी वहीं रह गया, वो भी वहीं रह गया। हमने कहा चलो ठीक है यार, खाने पे क्या बोले किसी को, हमने कहा दे देना बाद में। अब सिचुएशन क्या हुई, ही पेड, मतलब नोन आदमी था, ऐसा अननोन नहीं था, ऐसा टेंशन मतलब पैसे डूबने की कोई चांस नहीं थे। He paid after four months, but इसके भी दिमाग से निकल गया। फिर चार महीने बाद ये गुजरा, तब उसने क्या दिए, पैसे दिए। हमने कहा भाई साहब आपको जानते हैं, आप तो कभी भी दे देना, और इसने सही दिल पे ले ली बात को, इसने चार महीने बाद दिए। अब मुझे इन चारों के चारों सिनेरियो में अच्छे से बताओ when is the revenue recognise. इन चारों के चारों केस में जो हमारी आंखों के सामने है मेरे प्यारे बच्चों, इन चारों के चारों केस में टेल मी वन थिंग, चार मतलब वो तीसरे वाले का जो सब पार्ट है उसको लेके चल रहा हूं मैं। तो अगर ये तीन केसेस मान लो, चलो तीन देख लेते हैं, इन तीन केसेस में से आप मुझे बताओ क्या पहले केस में हम हमारा रेवेन्यू मान लेंगे? क्या पहले केस में जब वो आके पूछ के गया कि किस टाइप के पिज्जा हैं, हमने कहा नहीं भैया हम नहीं मानेंगे। देखो लेमन लैंग्वेज में तो आपको समझ में आ गया होगा, मैं अब टेक्निकल पार्ट बताऊंगा, मतलब ये तो आपको पता पड़ गया होगा देख के कि कब मांग सकते हैं कब नहीं, क्योंकि जनरल सिनेरियो तुम्हें पता ही है। बट मैंने कहा कि अब इसका टेक्निकल वर्जन भी देखेंगे, बट पहले जनरल वर्जन। हमने पहले वाले केस में वो पूछ के गया which type of pizza do you sell, हमने कहा भैया ये टाइप ऑफ पिज्जा, और वो भाग गया। दूसरे वाले में वो आया और उसने कहा कि कॉस्ट क्या है आपके पेने पनीर पिज्जा की, हमने कहा आठ सौ रुपए, और पूछ के फिर चला गया। दूसरे वाले केस में भी क्या रेवेन्यू हुआ, सवाल ही नहीं उठता, अरे कुछ खरीदा ही नहीं। तीसरे वाले केस में क्या रेवेन्यू हुआ, यस। क्या रेवेन्यू हुआ, यस। तो मैंने कहा सबसे पहले रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन प्रिंसिपल जो है ना वो यही बताता है टेक्निकल लैंग्वेज में, revenue should be Revenue should be recognized, revenue should be recognized when the other party is in obligation to pay, or we have the right, we have the right to ask for payment, we have the right to ask for payment. अब देखो कितना इजी टर्म में बता दिया मैंने। मैंने कहा रेवेन्यू तभी आप अपना रेवेन्यू मानोगे जब सामने वाली पार्टी के ऊपर लायबिलिटी है कि वो पैसा देगी, या फिर तुम्हारे पास राइट है कि तुम सामने वाले से पैसा मांग सकते हो। क्या पहले वाले केस में पैसा मांग सकते हो? नहीं, तो रेवेन्यू रिकॉग्नाइज नहीं होगा। क्या दूसरे वाले केस में पैसा मांग सकते हो? नहीं, तो रेवेन्यू रिकॉग्नाइज नहीं होगा। तीसरे वाले केस में पिज्जा ऑर्डर कर गया, वो खा गया, अब तो तुम्हारे पास राइट है कि तुम सामने वाले को बोलो भाई साहब 800 रुपए दे दो। तो थर्ड वाले केस में आप अपना क्या करोगे बेटा, रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करोगे, आप अपने रेवेन्यू को क्या करोगे, रिकॉग्नाइज करोगे। स्टोरी क्लियर हो गई, दिमाग में सेट हो गया। तो मैंने कहा अब आपके तीनों के तीनों केस क्लियर है। अब मैंने कहा देखो अब अक्रूवल से कनेक्ट करो, इसलिए अक्रूवल में भी जब आप डिटेल में पढ़ोगे तो बार बार एक आता है कि अक्रूवल बेसिस अगर आप फॉलो करते हो तो रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन भी फॉलो हो रहा है। क्या फॉलो हो रहा है? रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन। क्यों फॉलो हो रहा है आप देखो। मैंने कहा अब देखो ये जो कनेक्शन मैं कर रहा हूं ना ये बहुत जरूरी है मेरे प्यारे बच्चों, ये जो कनेक्शन मैं यहाँ स्टेब्लिश कर रहा हूं ये बहुत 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 जरूरी है बेटा, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। मैंने कहा देखो आपने रेवेन्यू को कनेक्ट कर रहे हो अक्रूवल से। अब मैंने कहा रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन कहता है कि जब आपके पास राइट आ जाए कि सामने वाले से पैसा मांगो तब आप अपना रेवेन्यू मान लो। अक्रूवल भी तो यही कहता है। लेट्स से, लेट्स से ये ट्रांजैक्शन हुआ होता, लेट्स से ये ट्रांजैक्शन हुआ होता फर्स्ट ऑफ अप्रैल को, और मैंने कहा पैसा आया after 4 months, let's say April में जून और जुलाई 31, तो थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को पैसा आया। तो now the moral of the story is, मैं रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन के हिसाब से अपना रेवेन्यू कब रिकॉग्नाइज करूंगा? फर्स्ट ऑफ अप्रैल, क्योंकि उस दिन मेरे पास राइट आ गया था। अक्रूवल क्या कहता है? यही कहता है ना, जब तुमने अर्न कर लिया रेवेन्यू तब तुम उसको रिकॉग्नाइज कर लो। Is this clear to you guys? Revenue recognition crystal clear है, एग्जाम्पल सामने है।